पिछले कई माह से जमुआ को डर्मा जमुआ द्योगर जमुआ गिरेडी मुख्य मार्ग में होटलों एवं घरों से निकलने वाले दूशित पानी से जमुआ चौक चपेट की दंच जेल रहे थे हट तब पार हो गया बुधवार से जमुआ चौक से कई होटल से निकलने वाले दूशित पानी से आम आवाम परिशान थे इस मामले को लेकर गुरुवार को जमुआ चौक से दरजनो दुकानदार एवं वैपारी ने जमुआ विधायक से जमुआ चौक पर अवैद रूप से बह रही दूशित पानी निकासी पर रोक लगाने की फर्याद की थी शुक्रवार को जमुआ विधायक के दार हाजरा ने जमुआ चौक पर इस्थित वैपारी एवं फटपाथे दुकानदार से मिलकर पिछले कई माह से जमुआ की तीनों मुख्य मार्ग पर व्याप्त गंदगी को साफ करने में इस्थाने वैपारी की सहयोग से संभव है उन्होंने लोगों से अपिल किया की तीनों प्रमुख मार्ग में एक किलोमेटर का जिन्नो धार कर जमुआ को सुंदर बनाया जाएगा कहा कि इस मामले को लेकर हमने जिला कारय पालक अभयंता से बाद भी किया उन्होंने भी जनता की मांग पूरा करने के प्रती गंभी है कहा सभी दुकानदार अपने अपने दुकान के पास डस्बिन रखा करे दुकान एवं होटल से निकलने वाले कूरा करकट की साफ स्वैम किया करे मौके पर सांसत प्रतिनिधी, राजेंद्र प्रसाद यादो, केदार हाजरा, संजय यादो, राहुल कुमार यादो, विनैराय, नरेश यादो, सोना यादो, आदी मौजूद थे कैसे सुनर रहा, सुनर हो, इसकी चर्चा हम सभी लोग के बैठक में करेंगे, सभी दूआओं ने सामति जताई हो, और कल बंद्र में बैठक करके, कैसे इसका समस्या का समधान हो, इसको हमलोग बिचार विबश्च करेंगे. बुलाएं जो लोगों के बाद को सुने अव इसलोग पर आए हा करकर हम लोगों की समस्या का समाधान निकालने के लिए उन्होंने को कमीटी वैपारी कमीटी बलाने का लिद्र्डर दिये है जो हम लोग समकोई मिलकर कल पंच मंदिर जम्गवा में सभी वेपारिस्त महाँ पर उपस्तित होकर एक संग का निर्मान करेंगे और दिने लेंगे इसके लिए आप लोग को आना होगा हमको बताना होगा दिखाना होगा कि हर चीछ साथ रहे हम आपके साथ रहेंगे आप चलेंगे चार केकम हम चलेंगे दस होगा जम्गवा में रहें कैसे तुन्दर होगा समस्ता करना होगा और भी कुछ समस्या होगा उसका मिदान करने सकते हैं